चलिए सर, और कुछ बच्चों को मैं जानकारी दे दूं तो जितनी बुक्स आपने ये खरीदी है ना, तो ये सारी बुक फ्री में मिलती है sol से, ये पेड वाली बुक कहां पे मिलता है? अभी तो आपको देखो, अभी तो ये बुक आई नहीं है, न्यू सिलेबस है। आप सेकंड सेमेस्टर से जब जाओगे ना तो मैं बता देता हूँ, sol के अंदर जाइएगा, वहां पे एक उनका है डिपार्टमेंट, लाइब्रेरी है वहां पे उनका, ठीक है ना। आपको जो आईडी कार्ड मिला है और जो फीस स्लिप जो डाउनलोड होता है वो लाइब्रेरी आपको वहां पे लेके जाना, वो टिकट्स आपको लेके जाना है और आपको बोलना है बुक चाहिए। जैसे ही आप उनको देते हो तो वो आपको लाइब्रेरी दो से तीन फ्लोर का उनका बना हुआ, आप वहां पे जाइए और अपने हिसाब से जो बुक चाहिए एक बार में आप दो से तीन बुक ही पिक कर सकते हो। और ये जितनी भी बुक है सारी नई नई बुक आई हुई होती है वहां पे, ऐसा नहीं कि पुरानी बुक। तो अदर सब्जेक्ट के जैसे आपके बुक्स है, जैसे लॉ का है, बिजनेस ऑर्गेनाइज, जैसे कि लॉ के अंदर मैंने बोला कि भैया या तो एमसी कुच्छल ले लो या एनडी कपूर ले लो, जाइए वहां पे अवेलेबल है आपका। जैसे मैंने कहा कि बॉम्ब का आता है आपका आ, सुषमा अरोड़ा करके कोई आता है, तो वो जाइए वहां पे मिल जाएगा। तो वहां पे आप book easily free of cost, कोई चार्ज नहीं देना। लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा, आपको बुक रिटर्न करना है, नहीं तो आपके रिजल्ट नहीं आएगा, ठीक है। कहीं आप बुक लेके आ गए और यहाँ फेंक रहे हो इधर उधर, अरे कोई बात नहीं फाड़ दिया, वहां रिटर्न नहीं करा, तो जब तक आप बुक को रिटर्न नहीं करोगे रिजल्ट आपका आएगा नहीं डिस्प्ले पे, होल्ड कर देते हैं वो। तो एक ये आप ये रिस्क आपको तब लगेगा जब आप लापरवाह हो। चलिए सर, एक और कॉमन डेप्ट सर, एक और इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट। इन एडजस्टमेंट के अंदर ना बच्चा बार बार पूछता है सर ये दे रखा है तो क्या करें, ये दे रखा है क्या करें। बड़ा सिंपल सा फंडा होता है इसका करने का। पहले हम बाय कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं कि ये है क्या चीज। अगर बड़ी सीधी सी बात करें तो मान लेते हैं मिस्टर एक्स, मिस्टर एक्स एक किसान है, फार्मर है, एक किसान है और गन्ने का व्यापारी है। ये इसका काम शुगर केन का है, गन्ने का व्यापारी है। मान लेते हैं मिस्टर वाई, मान लो मिस्टर वाई, मिस्टर वाई जो है इनकी फैक्ट्री है सर, मिस्टर वाई की फैक्ट्री है, इनकी क्या फैक्ट्री है, चीनी की मिल है, इनकी चीनी की मिल है। तो बट ऑब्वियस है ये क्या करता होगा, ये क्या करता होगा, इस गन्ने को बेच देता होगा किसको सर, वाई को। यानी जैसे ही ये गन्ने को वाई को बेचता होगा तो ये क्या करता होगा सर, अपने बैलेंस शीट में, बेसिकली बैलेंस शीट में अगर देखा जाए तो ये कंसीडर कर लेता होगा कि मेरा डेटर, मान लेते हैं कि पांच सौ रुपए का गन्ना बेचा, ये पचास हजार रुपए का गन्ना बेचा, तो ये बैलेंस शीट में फट से लिख लेता होगा पचास हजार। सपोज एक और मैं इसके अंदर चेंजेस करता हूं, समझना, पहले से पच्चीस हजार था और इसको सामान इसने बेचा सर पांच हजार, पचास हजार का, पहले से पच्चीस हजार पड़ा हुआ था हमारे पास। तो सर ये क्या करेगा, एक्स बड़ा चालाक है, इसने कहा भैया गन्ना बेचा है वाई को, तो वाई का नाम लिखा फटाफट और पचास हजार, और इसने बोला मेरा डेटर तो हो गया पिछहत्तर हजार। कोई गलती करी क्या एक्स ने? नहीं करी, ऐसा करना भी चाहिए। अब मान लो एक्स को अपने सिस्टर की मैरिज करनी है और उस मैरिज के अंदर, शादी के अंदर बहुत सारे मिठाई बनवाने हैं, उसके लिए क्या जरूरत होगी? चीनी की। अब बताओ वो दूसरी दुकान में जाएगा जिस फैक्ट्री से ले लेगा वो? भैया इसने क्या करा, वाई को बोला भाई साहब मैं आपको गन्ना सप्लाई करता हूं, बोला हाँ हाँ एक काम करिए आप मेरे पास, मुझे अर्जेंट है। इसने क्या करा, इसको चीनी बेच दी। यानी इसने अपनी बैलेंस शीट भी बनाई होगी, बोला भाई तूने बनाई तो मैं भी बनाऊंगा बैलेंस शीट, मेरा डेटर पहले से पड़ा था, मान लेते हैं कि पच्चीस हजार का, पहले से डेटर कितना पड़ा था पच्चीस हजार का, इसने जब इसको सामान बेचा होगा तो मान लेते हैं कि चालीस हजार का सामान बेचा, तो इसने किस नाम से रिकॉर्ड किया होगा, मिस्टर मिस्टर एक्स के नाम से इसने क्या करा होगा सर, चालीस हजार रुपए, यानी ये बोल रहा होगा अब तो मेरे के पैंसठ हजार रुपए। सपोज करो ये ट्रांजेक्शन और ये डील जो हुआ है वो क्रेडिट बेसिस पे हुआ है, उधार पे, तभी तो डेटर लिखा है। तो साथ के साथ जैसे ये डील हुआ ना, तो देखो एक एस्पेक्ट आप मिसिंग कर रहे हो, मिसिंग ये कर रहे हो एस्पेक्ट कि इसने जो है इसको सामान बेचा, डेटर लिख लिया, लेकिन भाई सामान खरीदा क्रेडिटर भी तो लिख, खरीदा ही नहीं खरीदा इसने, तो क्रेडिटर भी तो लिख, तो क्रेडिटर कितना लिखेगा? मान लेते हैं इसके पास पहले से पचास हजार का क्रेडिटर था, तो इसने बोला जी मेरे पास कितने क्रेडिटर हो गए अब नब्बे हजार। तो बोलेगा भाई तू भी तो क्रेडिटर लिख, तूने तो इससे सामान खरीदा था, डेटर तो बना लिया था, तू भी लिख क्रेडिटर, ये कितना क्रेडिटर लिखेगा पचास। कहानी समझ में आ रहा है? यानी यहां पे कहानी है कि एक ही व्यक्ति से मैं सामान बेच रहा हूं, वही मेरा डेटर वही मेरा क्रेडिटर, यही हो रहा है। ये भी क्या बोल रहा है भाई तू मेरा डेटर है और तू ही मेरा क्या है क्रेडिटर है, यानी तू मेरे लिए एसेट्स और तू मेरे लिए लाइबिलिटी। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, यहां पे एक तो ये हो सकता है बेवकूफी वाला काम कि ये ले भाई तू पचास हजार, अब उसमें से दस हजार रख ले और बाकी मेरे दे चालीस हजार, हो सकता है तभी सेटलमेंट हो सकता है। तो बेवकूफी हो गई भैया, जब तेरे को उसे पचास हजार दे के चालीस हजार तेरे को सेट ऑफ करवाना था, सीधा दस ही दे देता ना।
या फिर ये कह, कह सकता है ऐसे, भाई एक काम कर, ये ले चालीस हजार, एटीएम गया चालीस हजार निकाला, भाई तेरा मेरा हिसाब किताब खत्म, चालीस हजार, अब मेरे ला पचास हजार। तो उसने क्या करा, इसके चालीस हजार में दस हजार और मिला के इसको दे दिए। तो ये तो क्या हो गया, ये तो भैया बेवकूफी वाली बात हो गई। सिंपल सी बात है कि नेट ऑफ हो जाना चाहिए कि भैया तू एक काम कर, दस इसको दे दे और दस ये ले ले, कहानी खत्म हो जाएगी। ठीक है, दस तू ले ले और दस के हिसाब से कहानी खत्म हो जाएगी, नॉकअप हो जाएगा वो। दस मतलब दस इन द सेंस कह रहा हूं कि नेट करके। तो ऐसे सिचुएशन में एक और इसका उपाय हो सकता है, क्या उपाय हो सकता है सर? आपका क्रेडिटर और इधर डेटर है, दोनों में से कम क्या है? मैं इसकी बैलेंस शीट को पहले इसकी बैलेंस शीट को सुधार देता हूं। इसकी बैलेंस शीट में कुछ मिस्टेक्स है लेने देने वाली, तो एक डेटर कितने का है, क्रेडिटर कितने का है लेने देने वाला, तो दोनों में से कम क्या है, पचास या चालीस, दोनों तरफ से कम वाला माइनस कर दो। अल्टीमेटली इसके पास जो बचेगा चालीस माइनस कर दोगे तो पैंतीस, इसका मतलब दस लेने रह गए इसके, और यहां से नॉक ऑफ हो गया, इसको देने कुछ भी नहीं रहे, तो अब सही एंट्री नहीं हो गया कि भाई सीधी बात है, अब तेरे से मेरे को कितने लेने हैं, बस दस ही लेने हैं। सेम इधर से आप पॉइंट करोगे तो दोनों में से लोअर क्या है, पचास और चालीस में चालीस, ये चालीस माइनस कर देगा तो ये बोलेगा मेरे को अब तेरे से कुछ नहीं लेने, और यहां से चालीस माइनस करेगा तो ये क्या बोलेगा मेरे को दस। इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं कॉमन डेट। कॉमन डेट मतलब कॉमनली हम एक ही व्यक्ति को बेचते हैं, खरीदते हैं, और व्यापार के अंदर बिजनेस में बहुत सारे ऐसे ट्रांजेक्शन होते हैं। एक मैंने एग्जांपल ले लिया और ऐसे एग्जांपल ढेरों एग्जांपल है। किसान के साथ तो बेसिकली होता है, बहुत सारी कंपनी क्या करती है, जैसे कि मान लेते हैं किसी कंपनी ने टाटा स्टील से स्टील, क्योंकि टाटा टाटा का काम लोहे बनाने का भी है, टाटा स्टील से उसने स्टील खरीदा, अब उसी ने क्या करा, स्टील के पाइप वगैरह बना के टाटा मोटर को बेच दिया। यानी मेरा, मैं खरीद रहा हूं किससे, टाटा से, और बेच भी किसको रहा हूं, तो मेरा डेटर क्रेडिटर कॉमन हो गया। तो बड़े बड़े बिजनेस में बड़े सारी चीजें ये रहती है वहां पे। तो बड़ी सिंपल सी बात है सर, इसका क्या ट्रांजेक्शन होगा, इसके ट्रांजेक्शन की बात करें कॉमन डेट का, तो डेटर में से भी माइनस होगा और क्रेडिटर में से भी माइनस होगा, लेकिन अमाउंट कौन सा माइनस होगा, बच्चा हर बार यही पूछता है कि सर कौन सा माइनस करें। मैं बोलता हूं कि लेस फ्रॉम सर डेटर करिए। दूसरा मैंने बोला कि लेस फ्रॉम कहां कर दीजिए, सर कौन सा अमाउंट माइनस करना है? Lower, lower amount, less from creditor lower amount, और यहाँ पे भी लोअर अमाउंट समझ जाएँगे ना, लोअर अमाउंट समझ जाएँगे। कोई परेशानी समस्या बताइए, समझ में आए? तो एडजस्टमेंट नंबर कौन सा है सर ये? इक्कीस, इक्कीस एडजस्टमेंट। तो देखो जो बच्चे नए हैं वो उनको एडजस्टमेंट बड़ा अच्छे से समझ में आएगा, ऐसा नहीं कि कहीं नए क्लास स्टार्ट हो गई है। लेकिन हाँ, जब क्वेश्चंस करने बैठोगे तो उन बच्चों को दिक्कत आएगी, क्योंकि प्रीवियस भी तो करने हैं, बैड डेट्स भी हैं, बड़े सारी चीजें हैं वहाँ पे। यहाँ तक कोई दिक्कत?